आज की वीडियो में हम जानेगे की ओल्ड टू न्यू वोटर आईडी के लिए रिप्लेस्मेंट कैसे किया दाता है तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिएगे सब्सक्राइब बटम पे क्लिक करें और बैल आइकन को भी दोगा है तो हमें सिधे गूगल क्रूम पे आना है वहाँ पे आने के बाद वोटर आईडी आउनलाइन करके सर्च कर देना है थोड़ा जूम करेंगे उसके बाद जो सेकेंड आएगा होम वोटर उसके उपर क्लिक कर देना है अगर आपका पहले से अकांट क्रियेट है तो सीधे लॉग इन कर देना है नहीं तो क्रियेट अकांट पे ख्लिक कर देना है कि आप पे अपना मेल आइडी नहीं तो मोबाइल नंबर डालके आप रेइश्टर कर सकते हैं मोबाइल डालके कंटीनु पे क्लिक कर देना है उसके बाद आपके मेल आइडी पे एक वेरिफिकेशन के लिए लिंक चला जाएगा इसको पर क्लिक करके अपना पासवर्ड ग्रेट करना है नहीं तो हम फोन नंबर की मदद से भी रेइश्टर कर सकते हैं इसे और सेंट डालके क्लिक करना है आपके मोबाइल पे एक ओटी भी आएगा डिजिट का वह यहां पर एंटर कर देना है और वेरिफाय कर देना है सिधे वापिस पीछे आ जाना है और create password करना है एटलिस six digit का password होना चीए letter, numerical और symbol होना चीए उसमें और नीचे confirm पे सेम वही password एंटर करना है और capture फिल करना है 13 plus 5 18 terms and condition पे क्लिक करके create account welcome to water portal, welcome पे क्लिक करना है यहाँ पर अपना name डालना है नीचे surname डालना है अपना state select करना है महराष्ट्र, gender और submit करना है submit करने के बाद यहाँ पे बहुत सारे option है new water registration है, correction in water id, shift to other place और replacement of water id, deletion of water id मुर्लब delete करना चाहते हो तो तो हमें सिधे replace करना है old old से new में तो हम उसके ओपर क्लिक कर देंगे आप अपना नाम शोग हो जाएगा your form has been submitted to the electoral register office you will get reference number to track your application और let's start पे click कर देना तो यहाँ पे पूचे का you have already have a voter id number तो yes हमारे पास है यहाँ पे अपना voter id number डालना है और face details पे click कर देना we have found this record for the voter id number और proceed पे click करना है यहाँ पे अपनी सब voter की details आगई टीक से verify करें जेंडर, स्टेट, एज, पार्लिमेंट, एपिक नमबर और continue for replacement of voter id करके continue कर देना है यहाँ पे अपना mobile नमबर एंडर एंडर करना है और get otp पे click कर देना है फिर से otp डालना है आपर और verify कर देना है और mobile number is verify तो आपर replacement की reason डालना है जब किस चीज के लिए इसे replace कर रहे हो तो हमारा जो old था तो यह गूम हो गया है तो हमने यह डाल दिये replacement of voter id चूज यह option to collect voter id हमें voter id कैसे चीए तुम में को पोस्ट के द्वारा चीए तो वोटर आइडी बाए पोस्ट करके save and continue पे click कर देना है आपके address पे आ जाएगा तो आप यह वोटर की सब election commission of India की details आ गई आपकी करना है I request a duplicate other card is we should do original is lost, damaged or destroyed that's why we are applying this नीचे प्रोल्डाउन करना है age do number I wish to receive my epic by post करके submit पे click करना है जो थोड़ा time लेगा congratulations you have successfully submitted your application नीचे अपना application reference number दिया रहेगा उसे कई copy कर ले इसके मदद से आप अपने status को track कर सकते है तो आप ऐसे ही घर बेटे old to new voter id को apply कर सकते है तो अगर आपको वीडियो पसंद आयाएगा चैनल को like करे, share करे और subscribe करे तो अपनाएण झाज शुआ लोड़ दियो युआ